किसी भी चीज को घलती से फेक देना असान है, पर क्या होगा अगर वो चीज आपको आपकी जान से ज़ादा प्यारी हो, जैसे घर की चाबियां, सेल फोन्स या फिर कोई महंगी जूलरी, मुझे याद है मैंने कई बार कच्रे में गोता भी रगाया है, अपनी कीमती चीजों जो फेक दी गई हो, नमबर दास, पचास हजार डॉलर का वाइलिन, ग्यूसे पे पेडराजिनी एक ऐसा नाम है, जिससे शायद वही लोग वाकिफ होंगे जो शास्त्रिय संगीत से जोड़े हुए हो, पेडराजिनी बीसवी सदी के महान वाइलिन में कल थे, कुछ साल पह पता लगा सके, इस उमीद से कि उसे अपनी वाइफ को एक बेहतर इंस्ट्रुमेंट गिफ्ट करने के लिए कुछ पैसे मिल जाएंगे, हलागि उसने बाद में अपना मन बदल लिया, जब उसे पता चला कि ये वाइलिन पैदराजिनी ने बनाया है और इसकी एक्शुल की मुझे यकीन है कि ये सुनकर उसको बेहत खुशी मिली होगी कारला स्क्वेरी नाम की एक मिसेरी महिला ने अपने हाध होते समय अपनी चार लाग डॉलर की अंगूठी उतार कर नैपकिन में सुखाने के लिए रख दी ताकि वो सेफ रहे, पर किसे पता था कि उसके पती उसी टॉबल को किचिन की साफ सफाई करने के लिए इस्तिमाल क गया था, जब उन्हें इस बात का अजाज हुआ और वो ट्रेश कलेक्शन सर्विस के पास गए तो उन्होंने मदद करने से साफ इंकार कर दिया, ये तो अच्छा था कि मेयर की मदद से उन्हें कच्रे के धेर से अंगूठी ढूंडने की परमिशन मिल गई, और आखिरकार उन्होंने अपनी अंगूठी ठूंड ही निकाली, वहीं दूसरी ओर, एनना मैगविन नाम की एक यूवती भी, अपनी दस अजार डॉलर की अंगूठी को लेकर बहुत ज्यादा कॉंशियस थी, शावर में अपनी अंगूठी को खो देने के डर से उसने अपने पती ब्रा जा चुका था, ब्रायन को एक खास सूट पहन कर कच्रे में गोता लगाना पड़ा, और नसीब ने भी उनका साथ दे दिया, और आखिरकार अंगूठी ठूंड ही निकाली, पर आप इस अंगूठी को पहनने के लिए उन्हें इसकी कड़ी सफाई भी करने पड़ेगी, नम जाना पोलिस के हाईवे नंबर सत्तर पर काम करने के दौरान कुछ मजदूरों को एक पैसों से भरा टायर मिलता है, जिसमें से पांच डॉलर और सौ डॉलर के नोट्स मिले, पर पूरे कैश का टोटल करने पर पता चला कि टोटल अमाउंट है एक लाग डॉलर, पता नहीं कोई असा कैसे कर सकता है, पर एक बात तो पक्की है कि अब से मैं रास्ते पर पड़े किसी भी टायर को अंदेखा नहीं करूँगा, नंबर साथ, पेरोल चेक में 57,000 डॉलर, सौलिड वेट ऑपरेशन्स के पिनेलस काउंटी विभाग में सीनियर कंप्लाइंस के तौर पर काम कर रहे, एलेक्स क्रॉफर्ड कच्रे में से असमाने चीज़ें खोज निकालने के लिए जाने जाते हैं, एक बार तो उन्होंने एक पैर को बाहर लटकता देखा, अगर मैं उनकी जगह पर होता तो यकीनान इस पैर को एक डैट बाड़ी समझ के अब तक प असली विजेता है ये मैला, जिसे अपना 57,000 का सेलरी चेक मिल गया, वेल सही मायनों में उसके लिए एमपलॉईज विजेता थे, नमबर च्छे, पैतिस साल पुराना बेसबॉल कार्ड कलेक्शन, जेसन सौटर मैनहटन में रहा करते थे, मा सुजैन ने उनके कमरे की साफ स पैम, VETS नामक, लोकल चैरिटी वाले को भी बुलाया, पर मदर्स दे पर जेसन को ये रिलाइज हुआ कि उसकी मॉम ने उसके बचपन के बेसबॉल कार्ड के कलेक्शन की बैक को फिंग दिया है, इस कलेक्शन में 1958 के रॉजर मैरिस के रूखी कार्ड भी थे, जिसे अगर इबे पर बेचा जाए तो तीन अजार डॉलर तक कमाया जा सकता था, खेर और भी कई कार्ड थे जो कि इतने ही वैल्यूबल थे, और अगर इनका टोटल किया जाए तो इसकी कीमत तकरीबन पांच से दस अजार डॉलर होगी, सच में, इस मा को अलमारी की सफाई महंगी और यहां Clean Bay Area नामक एक Recycling Farm भी है, एक बार एक महिला पुराने Electronic से भरे कई बक्से लेकर आई, उनका कहना था कि उसे ये बक्से उसके अपने गुजरे हुए पती के Garbage से मिले हैं, यहां तक कि उसने अपना नाम बताने से भी साफ इंकार कर दिया, बहुत दिनों बाद के द्वारा पॉसनली अपने हाथों से असेंबल किये गए थे, जब इसकी तसल्ली हुई, Clean Bay Area ने इस कीमती चीज़ों के डोनर्स के साथ ऐसा ही करते हैं। नमबा चार, मिलियन डॉलर की लोटो टिकेट, मिसाचू सेट्स के केवें डोनर्वन नाम के एक व्यक्ति को स्केच आफ लोटरी टिकेट खरीदने और हारने की आदत थी, एक दिन इस आदमी ने भूल से उस टिकेट को फेंक दिया, जिससे उसे वाकई में जीत मिली थी, तो दूसरी तरफ 13 सी वर्षिय एडवर्ड सेंट जोन थे, जिनको फेकी हुई लोटरी टिकेट को कलेक्ट करने का शौक था, सबके अपने अपने शौक होते हैं न, उनके इस शौक ने तो उन्हें मिलियन डॉलर की लोटरी जितवा दी, डोनो वान जिन्होंने ये वाही से बचने के लिए, वो सेटलमेंट के लिए तैयार हो गए, ऐसी ही एक सिचुएशन सामने आई जब लिटल रॉक अरकसांस में एक कचरा उठाने वाले मिलियन डॉलर की लोटरी जीतने पर मुकदमा किया था, और इस बार सिर्फ जीतने वाले पर नहीं, स्टोर के मा हीले होते हैं कि किसी को भी अंधा कर सकते हैं, कुछ ऐसा ही हुआ इन जूलरी स्टोर एमपलॉईज के साथ, जिन्होंने पांच मिलियन की कीमत का डाइमंड कचरे में फेक दिया, खेर एक सिक्योर्टी गार्ड ने इस हीरे को खोज निकाला, पर वो इतना होश्यार ना था उसने इंतिजार किया कि जैसे ही सब इस हीरे के बारे में भूल जाएंगे तो वो इसे बेश देगा, पर काले बाजार में बेशते ही बिचारा पकड़ा गया कभी-कभी कोड़े कचरे में चीज़े ढूणने से इमानदार लोगों को भी फायदा होता है एलेजाबेद गिपसन नामा केक नियू यॉर्कर ने 38 इंच बाई 51 इंच की पेंटिंग को फुटपाथ पर अन्य कचरे के साथ पढ़ा हुआ देखा उसे अपने घर ले जाने का उसने फैसला गिया एक दिन जब वो एंटिक रोट शो देख रही थी तब उसे एसास हुआ कि जो पेंटिंग वो घर लाई थी उसके कीमत एक मिलियन जितनी थी और इसे 20 साल पहले चुरा लिया गया था क्योंकि इस पेंटिंग पर 15,000 डॉलर का इनाम था उसने ये पेंटिंग लोटाने का फैसला किया खेर पुलिस कभी असली चोर को पकड़ नहीं पाई और बिल्डिंग मैनेजर का कहना था कि ये कच्रा 20 मिनिट बात ही कलक कर लिया गया था मूलेवान कला की बात करें तो एक इतालवी गैलरी में एक सफाई कर्मी ने पॉल ब्रैंक का द्वारा बनाई गई 15,000 डॉलर की कीमत के स्कल्प्चर को फिंग दिया सच कहूं तो ये स्कल्प्चर का शेप दो डस्ट बिंस जैसा ही था आर्टिस्ट का मकसद लोगों को पर्यावरन के प्रती जागरों कराना था आई जस्ट ओप कि ये स्कल्प्चर रिसाइकल हो गया हो नमबर एक बिटकोईन साल 2009 में जेम्स होविल्स नाम के एक IT कारेकरता ने क्रिप्टो करेंसी के शुरुआती दिनों के दौरान अपने लैप्टॉप पर 75-100 बिटकोईन जमा किये थे जिसका आर्थ था कि उसने अपने कंप्यूटर को डिफिकल्ट मैथामेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सेट किया था जिसके रिटर्ण में उन्हें बिटकोईन टोकन्स मिलते थे जिनकी कीमत उस वक्त केवल 20 पाउंड ही थी ये बंदा अपनी हार्ड ड्राइब में इन बिटकोईन्स को सेव करके भूल गया और एक दिन जब उसकी गल्फेंड ने लैपटोप के स्लो होनी की शिकायत की तो उसने हार्ड डिस्ट चेंज करके पुरानी हार्ड डिस्ट कच्रे में भी फेंग दी हालागे आज की दिन में इन बिटकोईन्स की कीमत 4 मिलियन पाउंड थी आज एक बिटकोईन की कीमत अगर 2593.93 है तो अगर इसे 7500 से गुणा कर दिया जाए तो इसकी कीमत करीब 19 मिलियन से भी जादा है ये बिटकोईन्स तो वाकई कीमती हैं पर इन्हें एक सीक्रेट कोट के मदद से ही खोला जा सकता है पर प्रॉब्लम ये है कि सारी information उस hard disk में saved है उसने अपनी hard disk को पाने के लिए इनाम का एलान भी किया पर आज तक इस hard disk का पता नहीं चल पाया है यहां तक कि James ने actual इनाम की amount भी share करने की बात कह दी क्योंकि कोड के लिए तो James की जरुरती पढ़ने वाली थी क्या आपको भी कभी कचरे में इस तरह की कीमती चीज़े मिली है अगर हां तो comment section में हमारे साथ जरूर share करें अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया हो तो like and subscribe करना बिल्कुल न भूले bell icon को click करके हमेशा हमारे वीडियो से updated रहें हमारा वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया